Hi guys, good evening. कैसे हो आप लोग सब? I hope आप सब एकदम बढ़िया, फर्स्ट क्लास और बहुत ज्यादा मजे में होंगे। दोस्तों आज हम लोग रिवाइज करने वाले हैं special audit chapter, that is audit of different types of entities. और इस audit of different types of entities में आज हम लोग सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट टॉपिक उसको रिवाइज करने वाले हैं, वो है audit of cooperative society, right. So basic अगर हम लोग बात करें ऑडिट ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटी की, तो आप सबको पता होगा कोऑपरेटिव मतलब सबका साथ सबका विकास, एक दूसरे की मदद करेंगे तब जाके बहुत जिंदगी में आगे जाएंगे। कोऑपरेटिव का मतलब होता है सहकारी, बराबर, एक दूसरे की मदद करना, एक दूसरे के साथ मिलजुल के काम करना। तो कोऑपरेटिव सोसाइटी एक इंटेंशन से ऐसी बनी थी कि हम लोग सब साथ में आएंगे, बराबर। तो कहीं अगर कोई मिडिलमैन है, कहीं हमारा एक्सप्लॉइटेशन हो रहा है, तो हम लोग उन सब चीजों को एलिमिनेट कर सकते हैं, उनको दूर कर सकते हैं। जैसे हम लोग कहते हैं ना कि एक अकेली आ, लकड़ी, लड़की नहीं लकड़ी, एक अकेली लकड़ी की अगर बात करें तो वो आसानी से टूट सकती है, बट अगर हमारे पास बहुत सारी लकड़ियां है, बराबर, उसका एक गुच्छा, एक बंच बना दे अपन, तो उसको तोड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। और वही जो बहुत सारे बंच ऑफ लकड़ियां है, वही बच्चों एक कोऑपरेटिव सोसाइटी है। सही है एकदम? Yes sir. सो दोस्तों जब हम लोग बात करते हैं कोऑपरेटिव सोसाइटी की, तो ये उसके फीचर्स है। एज ए चार्टर्ड अकाउंटेंट दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, हम लोग बहुत सारे सर्विसेज इन्हें प्रोवाइड कर सकते हैं। Account writing services, taxation matters के लिए सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं, internal audit, management services, lot of services we can provide, right. तो ये बात हो गई थी एक basic introduction about what audit of cooperative societies. अब बात करते हैं इसके मेन कंटेंट पे, इसके मेन uh, जो अपना कॉन्सेप्ट है उसके ऊपर अभी हम लोग फोकस करते हैं। सो, पहला पॉइंट यह है कि section number 17 of Central Cooperative Societies Act 1912, section 17 बोलता है कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज जो रजिस्टर्ड है उनको ऑडिट कराना जरूरी है। सो, इनका ऑडिट बराबर कौन करेगा, एक तो रजिस्ट्रार खुद करेगा या करवाएगा, बराबर, एज पर सेक्शन नंबर 17। और रजिस्ट्रार मतलब कौन है sir ji? Registrar of cooperative societies. तो सेक्शन 17 के तहत कोऑपरेटिव सोसाइटीज का ऑडिट होना अनिवार्य है, जरूरी है। क्लियर है एकदम बात? Yes sir. उसके बाद आगे बढ़ते हैं, ऑडिट तो होना तय है, ये बात हो गई। अब हम लोग बात कर रहे हैं बेसिकली ऑडिटर और मैनेजमेंट। मतलब ऑडिटर आता है तो सबसे पहले वो देखेगा कि मैनेजमेंट कैसा है आप लोगों का, बराबर किस तरीके से आपका कामकाज हो रहा है करके। तो ऐसे केस में हम लोग उसका आ, क्या कहते हैं स्टडी करेंगे। ऑडिटर को जाहिर सी बात है मैनेजमेंट को स्टडी करना बहुत जरूरी है। तो सर जी ऑडिटर मैनेजमेंट के लिए क्या क्या चीजें स्टडी करेगा इसके बारे में बातचीत करते हैं। सो, ये वो पॉइंट्स है मालिक ऑडिटर एंड मैनेजमेंट वाले। सो, क्या क्या पॉइंट है? सबसे पहले ऑडिटर जब आएगा तो वो देखेगा कि what is the general pattern of management, कि जनरली किसके पास कौन सी क्या जिम्मेदारियां है वो देखेगा। तो फर्स्ट पॉइंट अपना क्या है sir, general pattern of management. क्या देखना है अपने को? ऑडिटर आया, ऑडिट करना है, बट ऑडिट करने के पहले मैनेजमेंट को स्टडी करना है। सो, वो देखेगा what is the general pattern of management. अब इस पैटर्न के अंदर क्या होता है, हमने क्या कहा अभी कि पैटर्न मतलब कि सर किसको क्या पावर्स, क्या रोल्स, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी है। तो यही अपना सेकंड पॉइंट है कि जो उसको पावर्स, रोल्स, रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी गई है, क्या उन पावर्स और फंक्शंस को वो प्रॉपरली डिस्चार्ज कर रहा है या नहीं। डिस्चार्ज मतलब क्या उसे प्रॉपरली एग्जीक्यूट किया जा रहा है या नहीं। और साथ ही साथ सिर्फ उन्हीं ने नहीं, उनके हाथ के नीचे जो सब कमिटीज है, क्या वो कमिटीज भी अपना काम बराबर से निभा रही है क्या नहीं, ये भी देखेंगे। करेक्ट है। सो, तीन पॉइंट अपने क्या हो गए। फर्स्ट पॉइंट हम लोग आके देखेंगे what is the general pattern of the management. Basically जिसको क्या क्या काम दिया है वो हम लोग स्टडी करेंगे। फिर जिसको जो जो काम दिया गया है सेकंड पॉइंट पे हम लोग देखेंगे कि क्या वो व्यक्ति वो पूरा काम बराबर से निभा रहा है या नहीं। उसके बाद हम लोग इसी के सब कमिटीज है उनके भी काम को देखेंगे कि whether they are performing their work effectively और नॉट। अब यहां से आगे बढ़ते हैं। अब वो लोग काम सब बराबर कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है उन्होंने कुछ डिसीजंस लिए होंगे। तो वो जो डिसीजंस जो मैनेजिंग कमिटी ले रहा है, whether those decisions are in line with the cooperative principles, whether they are in the interest of the members as per the state cooperative laws and bylaws. सही है एकदम। सो, वो डिसीजंस भी देखना है कि वो सबके हिसाब से, मतलब कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट के हिसाब से होना चाहिए, उनके स्टेट कोऑपरेटिव लॉज के हिसाब से, बाय लॉज के हिसाब से, और मेनली वो इंटरेस्ट ऑफ द मेंबर्स, क्योंकि सर कोऑपरेटिव सोसाइटीज जो है it is of the members, by the members and for the members, तो उनके लिए वो सब होना चाहिए। और यही चीजें देखने के लिए हम लोग क्या स्टडी करेंगे, उनके मिनट बुक्स को। सो, बताइए दोस्तों, ऑडिटर एंड मैनेजमेंट की जब बात करते हैं तो कौन सी कौन सी बातें देखेंगे? उनका मैनेजमेंट देखेंगे, जनरल पैटर्न, फिर उसके अंदर उनके पावर्स एंड फंक्शंस बराबर से उन्होंने एग्जीक्यूट करे या नहीं करे, वो सब कमिटीज बराबर से काम कर रही है या नहीं कर रही है, जो डिसीजंस लिए it should be in line with, it should be in accordance with the central cooperative act, state cooperative act, उनके बाय लॉज, और साथ ही साथ it should be in the interest of the members. And last में अपने को ये सब देखने के लिए मिनट बुक्स देखेंगे। सो ये पांच पॉइंट हो गए। फिर उसके बाद बात करते हैं what are the administrative functions of managing committee.
मैनेजिंग कमेटी जो है ना सर, मैनेजिंग कमेटी जो मतलब पूरा कामकाज करती है, उनके एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस क्या है? तो वो है CAMP। क्या है दोस्तों? CAMP, CA Ankita Mehta Patni, ऐसा नहीं, CAMP मतलब C मतलब they will be making the compliance about maintenance of all the registers, records which are required by the act. So first point, it is what about compliance. A मतलब बात करते हैं अकाउंट्स की, proper accounts, receipts, payments of the society, ये सब मेंटेन करेंगे, वो अकाउंट्स के बारे में बात कर रहे हैं। एम मतलब मीटिंग्स, तो जो भी मीटिंग्स है, एनुअल जनरल मीटिंग बराबर, उसको समन करना, उसको कंडक्ट करवाना, नोटिसेस भेजना, ये सारा काम है किसका? मैनेजिंग कमेटी का। और लास्ट में प्रॉपर्टी के बारे में, चाहे वो मूवेबल हो या इमूवेबल हो, उसका प्रॉपर कस्टडी होना और उसकी मेंटेनेंस करना, ये जिम्मेदारी किसकी है सर जी? मैनेजिंग कमेटी की। So what are the administrative powers of a managing committee दोस्तों? So administrative functions of managing committee are number 1 compliance, number 2 accounts, number 3 meetings and number 4 property. Correct है एकदम? Yes sir. ये और जनरल बातें हो गई। अब और मजे की बातें, अभी देखो, अभी तक तो हमने क्या देखा, ऑडिटर और management and what are the administrative functions of managing committee. अब मालिक हम लोग बात करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की, जो आपको एग्जाम के लिए सर जी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है मालिक। सो ये है following points which you need to keep in mind when you are conducting the audit of what? Cooperative society. पहला पॉइंट क्या है दोस्तों, उसके क्वालिफिकेशंस की बात करते हैं। Who is qualified to act as the auditor of the company? So जाहिर सी बात है, chartered accountants who are practicing in India are what qualified to act as the auditors of cooperative society. So जो ऑडिटर्स है कोऑपरेटिव सोसाइटी के, वो कौन हो सकते हैं? Chartered accountants as per Chartered Accountants Act 1949। Second point अपन क्या कहते हैं कि जो गवर्नमेंट डिप्लोमा होल्डर्स है in cooperative accounts, guys, those guys can also do what? The audit of cooperative societies. तो आप ये बात समझ लीजिएगा, एकदम सिंपल है। Chartered accountants yes, government diploma holder in cooperative accounts yes. ये एग्जाम में ट्रू एंड फॉल्स एमसीक्यू के लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है। फिर उसके बाद बात करते हैं क्वालिफिकेशन के बाद दोस्तों बात होती है अपॉइंटमेंट ऑफ ऑडिटर की। So can you tell me who can, like who is going to appoint the auditors? तो sir ji appointment of auditors is done by registrar of cooperative societies, right? So he conducts the audit on behalf of registrar of societies. इसकी फीस जो है ये सेट करेंगे cooperate registrar of cooperative societies, right? ये रिपोर्ट करेगा रजिस्ट्रार ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटीज को। बट ओहो, यहाँ पे आप सबको पता है कि इसका क्लाइमैक्स क्या है सर जी, इसके जो पैसे है ये पैसे कौन देगा सर? ये पैसे देगा कोऑपरेटिव सोसाइटी। मतलब सर ऑडिटर अपॉइंट कौन करेगा? रजिस्ट्रार।
ऑडिट किसके बिहाफ पे कर रहा है वो? रजिस्ट्रार। फीस कौन डिसाइड करेगा? रजिस्ट्रार। रिपोर्ट किसको करेगा? रजिस्ट्रार। बट फीस पे कौन करेगा? अ, अ, फीस कौन पे करेगा सर जी? फीस पे करेंगे कोऑपरेटिव सोसाइटी। ओके, उसके बाद बात करते हैं बुक्स ऑफ अकाउंट्स की। तो बुक्स ऑफ अकाउंट्स में क्या क्या आएगा? वही अपना sir, money received and expended, assets and liabilities, sales and purchase. ये इलस्ट्रेटिव लिस्ट है, इसमें और शामिल करना है तो आप कर सकते हो, ये एक्सक्लूसिव नहीं है, ये इलस्ट्रेटिव लिस्ट है। जैसे आप प्रॉपर्टी एंड इन्वेस्टमेंट रजिस्टर भी मेंटेन कर सकते हो। जैसे कि अगर आप प्रॉपर्टी रजिस्टर मेंटेन करते हो, इमूवेबल हो या मूवेबल हो, तो उसका location, situation, make, date, depreciation, cost price etcetera, वो सब उस रजिस्टर में आना चाहिए। अगर ये इन्वेस्टमेंट रजिस्टर है तो आपकी कौन सी इन्वेस्टमेंट्स क्या रेट पे खरीदी थी, उसका मैच्योरिटी कब हो रहा है, उसका इंटरेस्ट कितना रियलाइज हुआ, सेल कब किया, परचेस कितने में किया, प्रॉफिट कितना है, ये सब इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड मेंटेन करना पड़ेगा। क्लियर है एकदम? Yes sir. सो ये बात होगी प्रॉपर्टी एंड इन्वेस्टमेंट रजिस्टर की। फिक्स्ड डिपॉजिट रजिस्टर एक मेंटेन करेंगे ये पता करने के लिए कि किससे कितना पैसा आया है, बराबर उसका मैच्योरिटी कब है, इंटरेस्ट कितना ड्यू है, तो ये आप एक एफडी रजिस्टर भी मेंटेन कर सकते हो। उसके बाद आप श्योरिटी रजिस्टर, श्योरिटी मतलब गारंटोर, श्योरिटी मतलब क्या कहते हैं सर जी? गारंटोर, कि कौन किसने कितनी गारंटी दी है। अब देखिए क्या होता है ना, cooperative society, uh, it is of the members, it is by the members, तो ये मेंबर्स की हेल्प करता है, it is for the members, members की हेल्प करता है। अब अगर कोऑपरेटिव सोसाइटी में कोई मेंबर बोलता है कोऑपरेटिव सोसाइटी ए प्लीज मेरे को जो है ना थोड़ा पैसा चाहिए, तो कोऑपरेटिव सोसाइटी क्या बोलता है, ठीक है भाई मैं तेरे को दे देता हूँ पैसा, बट अपने ही किसी एक मेंबर को बुला के लेके आ कि जो गारंटोर, जो श्योरिटी एक्ट करेगा कि कल चल के अगर तूने पैसे नहीं दिए तो हम एटलीस्ट हमारे किसी एक मेंबर से पैसा ले सकते हैं। तो जाओ ऐसा कोई व्यक्ति लेके आओ जो आपके लिए गारंटी देने को तैयार है, जो आपकी श्योरिटी लेने को तैयार है, तो हम लेके आ जाएंगे। अब कोई एक व्यक्ति होगा, स्वप्निल सर जैसा आदमी होगा, बोलेगा भाई के पास बहुत पैसा है, अरे मैं तेरी गारंटी लेता हूं, उसकी लेता, सबकी गारंटी लेता हूं मैं। कोऑपरेटिव सोसाइटी को ये पता होना चाहिए कि उस व्यक्ति का उतना क्रेडिट वर्दीनेस है या नहीं है, क्या वो इतने लोगों की गारंटी ले सकता है या नहीं। तो इसके लिए हमें एक रजिस्टर मेंटेन करना पड़ता है जिसे हम लोग कहते हैं एज what, surety register. समझ में आया दोस्तों? Yes sir. तो ऐसे ये इलस्ट्रेटिव, uh, लिस्ट है दोस्तों, जो बात होती है about what, uh, books of accounts. तो आप प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट रजिस्टर मेंटेन कर सकते हो, एफडी रजिस्टर मेंटेन कर सकते हो और साथ ही साथ श्योरिटी रजिस्टर भी मेंटेन कर सकते हो। In addition to money received and expended, assets and liabilities and Sales and purchase. Clear एकदम बात? Yes sir. Restriction on share holding, तो आप कितना होल्ड, अगर आप अदर देन रजिस्टर्ड सोसाइटी हो तो आपके ऊपर रिस्ट्रिक्शन है कितना, 20% और रुपीज 1000 ऑफ शेयर्स। क्लियर है? Restrictions on loans, restriction on loans मतलब क्या है कि एक कोऑपरेटिव सोसाइटी अपने मेंबर्स को ही लोन दे सकती है। अगर आप स्पेशल सैंक्शन लेते हो रजिस्ट्रार से तो एक रजिस्टर्ड कोऑपरेटिव सोसाइटी दूसरे रजिस्टर्ड कोऑपरेटिव सोसाइटी को लोन दे सकती है। रिस्ट्रिक्शन ऑन लोन समझ में आया? एकदम सिंपल है। रिस्ट्रिक्शन ऑन लोन, एक कोऑपरेटिव सोसाइटी अपने मेंबर्स को ही लोन देगा, एक कोऑपरेटिव सोसाइटी अपने मेंबर्स को ही लोन देगा, बट अगर रजिस्ट्रार का स्पेशल सैंक्शन मिल जाता है तो उस केस में क्या हो जाएगा सर? उस केस में बताओ जल्दी जल्दी, उस केस में सर बात ये होगी कि हम एक दूसरे रजिस्टर्ड कोऑपरेटिव सोसाइटी को भी हम लोग लोन दे सकते हैं। रिस्ट्रिक्शन ऑन बोरोइंग्स, तो आप लोग अगर लोन्स लेना चाहते हो, अब ये तो देने की बात हुई, अब लोन लेना चाहते हो तो आप आपके मेंबर्स से ही लोन ले सकते हो, या तो आप जो दूसरे जो रजिस्टर्ड सोसाइटीज है उनसे भी ले सकते हो अगर स्पेशल सैंक्शन मिलता है तो। आगे बढ़ते, investment of funds, yes this is very important, important है ये, इंपॉर्टेंट। इन्वेस्टमेंट ऑफ फंड, पैसा कहां कहां लगाएंगे? इन्वेस्टमेंट, कोऑपरेटिव सोसाइटी पैसा कहां कहां निवेश कर सकती है? सो आइए दोस्तों देखेंगे इसको कहां कहां पैसा लगाने के लिए सोर्सेस ओपन्ड है इनके। तो कोऑपरेटिव सोसाइटी एक तो कोऑपरेटिव के अंदर लगाएगी या कहीं बाहर लगाएगी उसके। अगर कोऑपरेटिव में लगा रही है तो कोऑपरेटिव बैंक हो सकता है या कोऑपरेटिव सोसाइटी हो सकता है। अगर ये कोऑपरेटिव बैंक है और अगर वो सेंट्रल या स्टेट कोऑपरेटिव बैंक है तो बिंदास पैसा डाल, बट ये अदर देन सेंट्रल या स्टेट कोऑपरेटिव बैंक है तो आपने रजिस्ट्रार से परमिशन लेना पड़ेगा। वापस से एक बार खेलते हैं दोस्तों, पैसा कहां लगा सकते हैं बताइए? तो कोऑपरेटिव बैंक के अंदर लगा सकते हैं, जी हां लगा सकते हैं। कोऑपरेटिव बैंक की जब बात करते हैं तो दो बैंक है cooperative, central and state cooperative bank and other than central and state cooperative bank. दोस्तों अगर सेंट्रल स्टेट कोऑपरेटिव बैंक में पैसा लगाने का है बिंदास पैसा लगा, अदर देन सेंट्रल और स्टेट कोऑपरेटिव बैंक में लगाना है रजिस्ट्रार का परमिशन लेना पड़ता। सोसाइटी की अगर बात करें, कोऑपरेटिव सोसाइटी में लगाना है जो बैंक नहीं है कोई दूसरी कोऑपरेटिव सोसाइटी है, अगर उसकी लाइबिलिटी लिमिटेड है तो आप पैसा लगा सकते हो, नहीं तो नहीं लगा सकते। अदर देन अगर कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो आप वो पैसा निवेश करेंगे as per Indian Trust Act 1882 and as permitted by the central और स्टेट गवर्नमेंट। सो इस हिसाब से दोस्तों हम लोग क्या कर सकते हैं, हम ये कोऑपरेटिव सोसाइटी का पैसा निवेश कर सकते हैं। क्लियर है एकदम? Yes sir, let's go ahead. तो बताइए एक बार quickly revision. Cooperative others, cooperative में cooperative bank, cooperative society, cooperative bank में सेंट्रल और state cooperative bank, other than central और स्टेट कोऑपरेटिव बैंक। तो अगर सेंट्रल या स्टेट कोऑपरेटिव बैंक डायरेक्ट पैसा डालो, अगर ये अदर देन सेंट्रल और स्टेट कोऑपरेटिव बैंक है, it should be approved by registrar. अगर ये कोऑपरेटिव सोसाइटी में पैसा डाल रहे हो तो ये लिमिटेड लाइबिलिटी है, तभी डाल सकते हैं उनके शेयर्स, डिबेंचर्स, बॉन्ड्स के अंदर। और अगर ये, अ, अदर देन कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी या बैंक है तो दोस्तों आपको इंडियन ट्रस्ट एक्ट 1882 के हिसाब से पैसा लगाना पड़ेगा और सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट जैसे प्रिस्क्राइब करेगी उसके हिसाब से। क्लियर है एकदम सर, बेस्ट है। आगे बढ़ते हैं, अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट्स की बात करते हैं सर जी। पैसा अप्रोप्रिएट करेंगे तो क्या कहता है, आपको 25% कंपलसरी ट्रांसफर करना है टू रिजर्व फंड। डिविडेंड या बोनस देने के पहले आपको 25% कंपलसरी क्या करना पड़ेगा, आपको रिजर्व फंड में डालना पड़ेगा। रजिस्ट्रार चाहे तो इस 25% की अमाउंट घटा के 10% तक कर सकता है, बट 10% के नीचे नहीं जाएगा। So if registrar wants, it can reduce the 25%, but it will not go below 10%. तो सबसे पहले जितना भी प्रॉफिट है आपका अप्रोप्रिएशन करना है तो आप करिए अप्रोप्रिएशन, हमें कोई दिक्कत नहीं है, बट पहले 25% आपको रिजर्व फंड में डालना पड़ेगा और उसके बाद फिर आप बोनस डिविडेंड जो देने का है दे दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। बट रजिस्ट्रार ये 25% की जो लिमिट है इसको नीचे कर सकता है, but it will not go below 10%। या contribution to charitable purpose, contribution to charitable purpose कितना जाएगा सर जी? अभी ये कंपलसरी ट्रांसफर होने के बाद जो पैसा बचा ना बैलेंस प्रॉफिट, उस बैलेंस प्रॉफिट का मैक्सिमम 10% आप चैरिटी को डाल सकते हो। मतलब आपका प्रॉफिट 100 रुपए का, 25 रुपया रिजर्व फंड में गया, 75 रुपीज बचा, उस 75% का मैक्सिमम 10% आप चैरिटी के लिए कर सकते हो। सही है एकदम, अगर आपको रजिस्ट्रार का सैंक्शन मिला तो। सही है एकदम, यस सर। अब बारी आती है 10वें पॉइंट की, जो कहता है कि सर ये जो रिजर्व फंड का पैसा है इसको क्या करेंगे? ये रिजर्व फंड का पैसा आप निवेश करेंगे as per the provisions of the act. इसको आप वर्किंग कैपिटल के लिए यूज कर सकते हैं या आप आपके सोसाइटी के जो ऑब्जेक्ट्स है उसको प्रमोट करने के लिए आप यूज कर सकते हैं। क्लियर है एकदम बात? सो रिजर्व फंड का पैसा, ये एरोस ध्यान में रखना, रिजर्व फंड का पैसा आप कहां कहां यूज कर सकते हैं? To invest as per the provisions of the act, use it as the working capital और to promote the objects of the society. Last में contributions to education fund, capital redemption fund, dividend equalisation reserves, ये सब जो चीजें हैं दोस्तों, दे आर कंसिडर्ड, ध्यान में रखना इन बातों को, they are considered as charge on profits, they are not appropriation of profits. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यस सर। मेरे प्यारे बच्चों, ये 11 पॉइंट रिवाइज हो चुके हैं अपने, काफी इजी है और कॉन्फिडेंस भी आ रहा है। बिल्कुल सर, बहुत मजा आ रहा है। इसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी ऑडिट के बारे में, अभी ये स्पेशल पॉइंट्स तो हो गए, अब यहां से आगे बढ़ते हैं और ऑडिट के बारे में और स्पेशल फीचर्स के बारे में जानकारी लेते हैं। यहां तक कोई क्वेरी है तो बता दीजिएगा। Come on, come on everybody, कुछ भी क्वेरी रहेगा मस्त बिंदास पूछने का, कोई टेंशन नहीं लेने का। बहुत सही। सो, अब यहां से आगे बढ़ते हैं सर, और अब चर्ची चर्चा करते हैं about special features of cooperative audit. So cooperative audit के कुछ खास फीचर्स के बारे में चर्चा करेंगे कि क्या है। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे अबाउट ओवरड्यू डेट्स। देखिए, कोऑपरेटिव सोसाइटी के ऑडिटर को चेक करना है about overdue debts. Overdue debts मतलब रिसीवेबल्स, जो पैसा अपने को आना है उसके बारे में बातचीत हो रही है, उसके बारे में बात हो रही है दोस्तों। सो, बात हो रही है अबाउट what overdue debts. तो सबसे पहले हम लोग को क्या करना है, इसको क्लासिफाई करना है, इनके एज ग्रुप में इसको बांटना है। सो, जब हम लोग इसको बांटते हैं तो किस हिसाब से उसको बांटेंगे, एग्जामिनेशन ऑफ ओवरड्यू डेट्स। तो we have to divide it into 6 months to 5 years. इसको कैसे बांटेंगे अपन, 6 months to 5 years and more than 5 years. क्या करेंगे अपन, इसको बांटेंगे into 6 months to 5 years and more than 5 years. Clear एकदम? यस सर। इस हिसाब से उसको हम लोग क्लासिफाई करेंगे। फिर उसको हम लोग एनालाइज करेंगे कि whether these debts are good और बैड, ये डेटर्स गुड है या बैड है। एंड फिर उसके बाद उसके अप्रोप्रिएट प्रोविजंस करेंगे कि वेदर इट इज बैड और डाउटफुल। क्लियर एकदम? Yes sir. ओवरड्यू इंटरेस्ट के बारे में बात करते हैं तो क्या कहते हैं ओवरड्यू इंटरेस्ट के बारे में सर, कि ये अगर ओवरड्यू डेट्स अपने हैं और उसके ऊपर का अगर जो इंटरेस्ट है बराबर, वो इंटरेस्ट यदि अपने को नहीं मिला है, ओवरड्यू हो चुका है ड्यू डेट पे, तो ऐसे केस में क्या हो जाएगा सर, ऐसे केस में हम लोग उसको एक्सक्लूड करेंगे, ऐसे केस में हम लोग उसको एक्सक्लूड करेंगे from what calculating the income. Certification of bad debts. Chartered accountants are, यहां पे महाराष्ट्र एक्ट के अंदर चार्टर्ड अकाउंटेंट्स क्या करते हैं, इसको सर्टिफाई करते हैं कि whether a particular debt is good और बैड। क्लियर है एकदम? यस सर। और आप समझिए बात को कि अगर यहां पे ऐसा कहीं कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है तो फिर वो मैनेजिंग कमिटी उसको करेगी। सिंपल है एकदम? यस सर। तो महाराष्ट्र में आ, उसको क्या बोलते हैं उसको, बैड डेट्स कौन सर्टिफाई करेगा इसको? चार्टर्ड अकाउंटेंट, वो ऑडिटर। बट अगर, अ, कोई दूसरे स्टेट में ऐसा प्रोविजन नहीं है तो, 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 तो सर जी, अ, यहाँ पे उसको मैनेजिंग कमेटी करेगी। वैल्यूएशन ऑफ एसेट्स, ये आप ए एस टू और ए एस टेन का कंटेंट लिख के आएंगे। अधरेंस टू कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स, देखो एकदम बात सिंपल है। क्या होता है कोऑपरेटिव सोसाइटी की जब बात करते हैं हम लोग, तो कोऑपरेटिव सोसाइटी की खास बात क्या है सर, कि it is of the members, it is by the members and it is for the members. Correct है एकदम? Yes sir. तो आप समझने की कोशिश कीजिएगा दोस्तों, कोऑपरेटिव सोसाइटी की जब अपन बात करते हैं about adherence to cooperative principles, तो यहां पे हम लोग क्या फोकस करते हैं, आप समझ रहे बात को, कि यहां पे हम लोग देखते हैं कि आपने कितना पैसा कमाया, कितना क्या किया, वो हम लोग को इंपॉर्टेंट नहीं है। आपने हमारे इसके कितने, अ, मतलब वो ऑब्जेक्ट्स को आपने कितना जो अचीव किया है उसके बेसिस पे हम लोग आपको जज करेंगे। So the auditor will have to ascertain how far the objects of cooperative organisation have been achieved. Clear है एकदम? Yes sir. सो क्या कहता है यहाँ पे कि कम से कम वेस्टेज हो, मिडलमैन का कमीशन एलिमिनेट करो, एक्सप्लॉइटेशन मत करो, तो, तो ये सब जो है ना, ये कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स है। तो we have to check when we are conducting the audit that these principles have been achieved और not. मोर ओवर आपने प्रोविजंस ऑफ द एक्ट को भी फॉलो करना है कि जो आपने देखा था कि restriction on share holding, restriction on borrowings, restriction on, uh, compulsory transfer to reserve fund, तो इन्वेस्टमेंट कैसा करने का, तो वो सब बातें हैं। सही है एकदम? Yes sir. So when we talk about this points, तो अगर कहीं पे भी आपको infringement, that is non compliance यदि आपको मिलता है, तो उस केस में क्या हो जाएगा दोस्तों, उस केस में आपने उसको रिपोर्ट करना है टू the registrar. सही है एकदम? Yes sir. सो आगे बढ़ते हैं, वेरिफिकेशन ऑफ मेंबर्स रजिस्टर की किसको कितना लोन दिया गया है वो चेक करना है, and special report to registrar. अगर कहीं कुछ सीरियस गड़बड़ मिलती है तो हम वो रजिस्ट्रार को कंप्लेंट करेंगे और रजिस्ट्रार उसके ऊपर एक्शन लेगा। सर सीरियस क्या होगा, खुद का मुनाफा कर रहे हैं, बराबर, मिसमैनेजमेंट हो रहा है, वेस्टेज ऑफ फंड्स है, डिसप्रोपोर्शनेट एडवांसेस है, तो उस केस में स्पेशल रिपोर्ट दिया जाएगा रजिस्ट्रार को। नाइन्थ पॉइंट, ये बहुत भारी पॉइंट है, audit classification of society. Audit classification of society की अगर बात करें तो ऑडिटर रैंकिंग देता है कोऑपरेटिव सोसाइटीज को, A B C D. A is good, B is okay, C is black, D मतलब तो गया गुजरा। तो auditor needs to be very careful while awarding this what classes to cooperative societies. अगर कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी हर्ट हो गया कि ये क्या तुमने यार रैंकिंग दे दिया है, तो वो रजिस्ट्रार को कंप्लेंट कर सकता है और रजिस्ट्रार उस ऑडिटर को बोल सकता है कि बाबा इसको एक बार दोबारा से रिव्यू कर ले।
Draft audit report with managing committee discuss करेंगे, क्योंकि अगर कोई छोटी मोटी अगर कुछ क्वेरीज रहेगी तो वो वहीं के वहीं सॉल्व हो जाएगी, उसको फाइनल रिपोर्ट में डालने की जरूरत नहीं है। Rights and duties of cooperative society of auditor, ये सेम जनरल पॉइंट्स है, इसको हम लोग पढ़ सकते हैं। डन डन। एंड उसके बाद नेक्स्ट आता है अपना, क्या कहते हैं सर, नेक्स्ट पॉइंट जो है अपना वो क्या है, multi state cooperative society. Multi state cooperative society ये क्या क्या है ये? ये rip off of companies act 1956, books of accounts, mask, M A S K, money received and expended, assets, liability, sales and purchase and cost records. Audit qualifications कौन कौन है, बॉडी कॉर्पोरेट ऑफिसर और employee, person who is an officer और a person और a member who is in employment or is an officer or employee of the multi-state cooperative society or is indebted in excess of rupees 1000 बराबर, और given any guarantee or security। बस यही चार पॉइंट है उसके डिस्क्वालिफिकेशन के। Appointment first auditor within 1 month from the date of registration, subsequent auditor at every annual general meeting, power वही access books of accounts, inquiry करेगा, वही अपन ने ABCD points पढ़े थे, एडवांसेस बराबर, properly loans and advances have been given, book entries, फिर सी uh, वाला पॉइंट नहीं है, डी वाला पॉइंट नहीं है, ई वाला एक्सपेंसेस है, and shares have been issued for cash. ऐसा फिफ्थ वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, यह है सेक्शन 77, एस वाला सेक्शन 77। अगर एस वाले सेक्शन में अगर एस वाली बातें हुई तो एस वाला ऑडिट करना पड़ेगा। मतलब सेक्शन 77 में अगर आपको पता चलता है कि cooperative society is not run as per sound business principles और इट्स सॉल्वेंसी इज एंडेंजर्ड और there are what it is causing serious injury to trade, ऐसे केस पे क्या हो जाएगा, सेक्शन 77 के अंदर आपका स्पेशल ऑडिट एप्लीकेबल हो जाएगा। प्रोवाइडेड ये स्पेशल ऑडिट किसका होगा, ऐसी कोऑपरेटिव सोसाइटी जिसके अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट का स्टेक मोर देन 51% है। ये ऑडिटर कौन अपॉइंट करेगा, कोऑपरेटिव सोसाइटी। इसकी फीस कौन डिसाइड करेगा, सॉरी ये ऑडिटर अपॉइंट कौन करेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट। इसकी फीस कौन डिसाइड करेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट। ये रिपोर्ट किसको करेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट। बट इसकी फीस पे कौन करेगा, कोऑपरेटिव सोसाइटी। और अगर रिपोर्ट मिलने से 3 महीने के अंदर अगर कोई एक्शन नहीं लिया तो सेंट्रल गवर्नमेंट वो क्या करेगी, रिपोर्ट मेंबर्स को सर्कुलेट करेगी। डन है। और इंक्वायरी अगर किसी को लगता है कि कुछ गड़बड़ है तो एक इंस्पेक्टर आके इंक्वायरी कर देगा, सेंट्रल रजिस्ट्रार ने कहा है वो।
सो ये हो गया अपना किसके बारे में सर, ये इंक्वायरी वाला देखो ना, inspection. If a request is received from the federal cooperative, a creditor or one third of the members of the board or one fifth of the members of multi-state cooperative society की कुछ गड़बड़ हो रहा है, तो ऐसे केस में सेंट्रल रजिस्ट्रार क्या करेगा, उस मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी का इंक्वायरी या इंस्पेक्शन करा सकता है। 15 डेज का प्रायर नोटिस आपको देना पड़ेगा। क्लियर है एकदम? यस सर। तो वो उन सबको जिसके पास भी डॉक्यूमेंट्स का कस्टडी है उसको बुला लेगा, अ, उनसे पूछताछ कर सकता है। He can examine them on oath, he can convene what the general meeting, सब पावर है भाई के पास। क्लियर है एकदम? और 3 महीने के अंदर वो रिपोर्ट को कम्युनिकेट कर देगा। सिंपल। सो ये बात थी दोस्तों ऑडिट ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटी की। सो यहाँ पे हमने दो टॉपिक्स को रिवाइज किया, audit of cooperative society and audit of multi state cooperative societies. A very quick and easy revision, right? Yes sir. उम्मीद कर रहा हूं बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स आपको रिकॉल हुए होंगे, इसकी कैप्सूल आपके लिए बहुत काम में आएगी। ठीक है, अगले सेशन में मिलेंगे और अगले सेशन में हम लोग बात करेंगे अबाउट गवर्नमेंट ऑडिट के बारे में बात करेंगे। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लंबा टॉपिक है, तो अगले सेशन में मिलेंगे और बातचीत होगी ऑडिट ऑफ गवर्नमेंट की, और हुआ तो लोकल बॉडीज को निपटा देंगे उसके साथ। ठीक है, thank you very much guys, have a great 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 night, bye bye, take care.